नवजकार आदाब आप सभी का स्वागत है C.I.B. इन्डे नूस पर आए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला कजबेवासियों को लड़ाई में बढ़ चरकर हिस्सा लेने के लिए प्रेडित करने हैं तू भेजा मोती पूरे सचो जैनराई शुकला के निर्देशन में चौके इन्चार्ज मिही पुर्वा आजयतिवारी ने मिही पुर्वा कजबा निवासी सौरब अगरवाल पुत्रबंटी अगरवाल को अपना प्रभार देते हुए कजबे का धरोका बनाया तथा उसे जिम्मेदारी दी कि वह कजबे वासी के बीच जाकर उन्हें कोरोना जैसी आपदा की भयावता को समझाए एवं जनता को स्वेम योधा बन कर लड़ाई को लड़ने की अपील करें पुलिस की ओर से की गई इस रशनात्मक पहल को छेत की जनता की ओर से भी काफी सरहा गया कस्बे वासियों का कहना है कि मोतिपूर पुलिस की इस पहल से लॉक्टाउन के दौरान घरों में बैठी नागरियों के समक्ष जब उन्हीं के बीच का बालक दरोगा बन कर पहुचा तो पुलिस के इस नवाचार से लोगों को डिप्रेशन दूर हुआ तदा कोर्णा विमारी से लड़ाई में एक सकरात्मक उर्जा का भी संचार हुआ है महिन पुर्वा कस्बे के सौम अगरवाल हमारे सामने हैं आपकी आयू क्या है? मेरी आयू 15 साले आपको पुलिस परश विभाग दोरा एक दिन का दरोगा बना दिया गया था परत्यक शुरूप से तो जब आप दरोगा बने तो आप कस्बे वालों के बीच में गए तो आपने क्या किया आपका क्या अनभौ रहा? मेरा कस्बियों और लोग के सामने ये अनभारा कि आप लोग पूरी सकी सारिना रहिए आप लोग खुशे लोगों से दूर रहिए आप लोग साइयर टाइजर का इस्तेमाल करिए हैंड वास करिए फूट्स वेजी टेमर को धूल कर खाईए और मेरा जादा से जादा यही कहना है कि आप लोग 2 मीटर की दूरी बनाया रखिए और घर के अंदर ही रहिए घर से बहाँ ना निकलिए बहुत जरूरी काम के लिए निकलिए तो मास्क लगा करने कलिए और आईए तो घर के अंदर कप्रे निकलिए और बात्रूम में नहाईए कहां कहां कज़वे में किस-किस जगह पर आप गए हम जरही रोड गे पूर्वी बस्ट स्टैंड गे परवामी गोड़ी गे में मार्केट गे मटही मोड गे बड़ी बजार गे और नेपुरुआ गे पुलिस के रूप में आप छोटे से दरोगा थे पुलिस बने तो आपको कैसा लगा क्या अन्भो रहा आपका अच्छा लगा अच्छा लगा इसलिए मैं पुलिस परशासन से ही कहना चाहूंगा बहुत बहुत धन्यवाद से आई विंडियनूस के सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबातर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें